दोस्तों नमस्कार, इंग्लिश का फंडा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम रोजाना यूज होने वाले 43 इंग्लिश संटेंसे के बारे में सीखेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुवात करते हैं। आज का पहला सेंटेंस है प्यारे साथियों, कुछ खास है क्या? Is anything special? Is anything special? मुझे केवल दूसरे मिले अपने नहीं। I got only others, not my own. जब मैं अपनी बेटी का चेहरा देखता हूँ, रोना आता है। When I look at my daughter's face, I weep. Whenever I look at my daughter's face, I weep. तुम्हारी जुबान कैंची की तरह चलती है। Your tongue move a lot like scissors. यह एक अपवा है। This is a rumor. प्लीज मेरे पर एक एहसान कर दो. प्लीज दू मी अ फेवर. क्या तुम मेरी बेटी को मेरे से दूर ले जा सकते हो? Can you take my daughter away from me? Please मुझे ना मत कहना. Please don't say no to me. तुम खुद में उल्जे उल्जे रहते हो. You are entangled within yourself. अगर मैं ऐसी दो खरीदूं, कितने रुप्य लोगे? What would you charge if I buy two of these? तुमने तमाशा क्यों लगा रखा है? Why have you created a scene? मैंने तुम्हें बताया था, मेरा खयाल रखने वाला कोई नहीं. I told you, I don't have anyone to care. I told you, I don't have anyone to care. क्या हम अंदर आ सकते हैं? Can we come inside? अब हम जा रहे हैं? We are living now. वो सब ठीक है, पर इस बारे में मैंने सोचा नहीं. That's all fine, but I have not thought about that. Okay, sir, बाद में मिलता हूँ. Okay, sir, see you later. Okay, sir, see you later. चिंता करने की जरूरत नहीं है. No need to worry. No need to worry. मेरे एक्जैम चल रहे हैं. My exams are going on. My exams are going on. मुझे ऐसा लगता है, कि वो बहुत लाचार है. I think she is looking very pity. I think she is looking very pity. तुम्हारे आने से मुझे चैन मिला. I felt relieved on your arrival. I felt relieved on your arrival. दोशी कौन है? Who is to blame? Who is to blame? अगर तुम्हें इतना बुरा लग रहा है, तो उसे बुला लो. If you are feeling that bad, then ask her to come. If you are feeling that bad, then ask her to come. क्या तुम इस बारे में फिक्र कर रहे हो? Are you serious about it? मैं अब चैन की सांस ले रही हूँ. I am breathing a sigh of relief. देखो, अगर वो आना चाहती है तो, see if she wants to come. तो मैं जाती हूँ और उसे फोन करती हूँ. Then I go and call her. Then I go and call her. चाउमीन देखकर उसकी लाट टफगने लगी. Her mouth began to water at the sight of चाउमी. मैं तुम्हे कुछ बताने के लिए वापिस आई हूँ. अगर आपको इतराज नहों, क्या मैं आपकी गाड़ी ले सकता हूँ? If you don't mind, can I take your car? उसको इन मुसीबतों से दूर रहने दो. Let her away from these problems. मैं उसका खयाल रखूंगी. I will take care of her. वह कोई अजिन भी नहीं. He is not a stranger. वह कितने प्यार से बुला रही है? मैं नहीं जाओंगी. तुम जा सकते हूँ. I will not go. You can go. तुम जान लगा कर चिला रहे थे. You are shouting at the top of your voice. चलो नीचे उतरो. Come on, get down. मैं अपना बैग लेना भूल गया. I forgot to take my bag. तुम ये बैडरूम यूज कर सकती हो. You can use this bedroom. ये मुझे दे दो. Give it to me. क्या ये आराम करने का कमरा है? Is it a restroom? तुम इन दोनों में से कुछ भी यूज कर सकती हो. You can use either of them. You can use either of them. मुझे जाने दो. सोने का टाइम हो गया. Let me go. It's time to sleep. Let me go. It's time to sleep. वह भी अपने बाप जैसा है. He is also like his father. He is also like his father. आज के लिए इतना ही पैरे दोस्तों बहुत जल्द मिलते हैं नई वीडियो में. नई sentences के साथ. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो. तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना. अगर आप हमारे चैनल पे बिलकुल नए हैं. तो हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए. अपना ख्यार लखिए सुरक्षित रहिए. जै हिंद जै भारत.